हे गाइस व्हाट्सअप, कैसे आप लोग? Tushar Pahade this side. And दोस्तों वो समय आ चुका है जिसके लिए आप लोगों ने बहुत समय से बहुत सारी मेहनत की थी, ऑलमोस्ट दिन और रात एक कर दिए थे पढ़ाई कर करके, और अब ऐसे में we have the exams times now. तो गाइस बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए ये वीडियो देखना, क्योंकि मैं आपसे बात करूंगा कि कैसे एग्जाम सेंटर में अपने आप को बिल्कुल कूलर काम रख के आप एग्जाम दे सकते हो, अच्छी तरीके से पेपर पूरा सॉल्व कर सकते हो, एंड यस एग्जाम सेंटर से अच्छे से बाहर निकले निकलेंगे बिना पैनिक किए, और we will be getting ready for the next exam. क्योंकि क्या है ना बेटा, पहली बार आप एग्जाम देने वाले हो, कई सारे बच्चे CS की, अब सर पहले भी दिया था हमने, नहीं वो ईटी था, ईटी को एमसीक्यू पैटर्न में देना, वो भी घर बैठे बैठे, उसको एग्जाम नहीं माना जाता प्रॉपर तरीके का। ये जो एग्जाम का समय आने वाला है, बैक टू बैक आपके पेपर होने वाले हैं। कई बच्चे बहुत ग्रुप देंगे जिनके आठ पेपर नौ पेपर है, कई लोग एक ही ग्रुप देंगे जिनका चार या तीन पेपर होंगे एज अ केस में भी। अब आपको सिचुएशन ध्यान रखनी है, एग्जाम सेंटर में पहुंचना है, पेपर देना है, ढंग से लिखना है, नेक्स्ट डे पेपर की तैयारी करनी है। Multiple things are there, so you should be very much alert about the upcoming things, right. तो मैं आपके साथ बातें करने वाला हूँ नेक्स्ट फाइव मिनट्स के लिए। वेरी इंपॉर्टेंट थिंग आपको बताऊंगा जो कि गुरु मंत्र एक तरह से आप सभी लोगों के लिए, जो आपको हेल्प करेगा आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए, राइट गाइस। सो मेरे तरफ से कुछ गुरु मंत्र है आपके लिए, पूरा वीडियो देखिएगा एंड तक के। It will not be more than five minutes because exams कल से शुरू हो रही है आपकी, and I will not be wasting you your much of time. फटाफट से बातें करते हैं। And yes, if you think video अच्छा लगा तो लाइक जरूर करिएगा and do share with your friends, right. चलिए सबसे पहले बात करते हैं कि सर क्या प्रो टिप्स है जो आपको एग्जाम के समय में सक्सेसफुल मेंटेन करेगी। एग्जाम पेपर में पढ़ाई क्या की आपने वो तो देखो हो चुकी है यार, you have work for six seven months. तो आज मैं आपको over the period of time नहीं बोल सकता कि एग्जाम में क्या करना है, उसकी मैं आप लोग वीडियो डाल ही रहा हूँ, आपको पता ही है। मैं बात करूंगा exam centre two P M to five P M के बीच में कैसा रहना चाहिए। सबसे बड़ी चीज जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जो सबको ने आपको बोली होगी, मैं फिर से रिपीट करूंगा, कुछ भी हो जाए हंड्रेड परसेंट पेपर सॉल्व करेंगे। एज यूजुअल आपको पता ही है, जो अच्छे आंसर्स आपको आते हैं वो पहले लिखेंगे, नहीं भी आते घटिया भी लिखना होगा ना, लास्ट में लिखना, लिखना जरूर। वादा कर रहा है आप मुझे चैट बॉक्स पे नीचे कमेंट पे डालेंगे, सर मैं पूरा पेपर सॉल्व कर रहा हूं या कर रही हूं। I want everyone's promise in the chat box, rather description box. Paper solve पूरा करेंगे। You don't know, क्या पता आपको आखिरी के क्वेश्चन में कोई भी लिंक लग गई, एक मार्क या दो मार्क मिल गया। I have seen people who have score thirty nine marks, thirty eight marks in the paper और नॉर्मली फेल हो जाते हैं। क्या पता आप, तो मैं चाहूंगा कि आपको सिक्सटी प्लस ही आए वैसे तो, बट क्या पता कोई पेपर आपका बुरा जाए और आपने सॉल्व नहीं किया इसलिए आपको थर्टी एट आ जाए। ऐसा ना हो, पेपर पूरा सॉल्व करेंगे। ऑब्वियसली पहले सही आंसर्स, बाद में जो नहीं आते, एक दो क्वेश्चन होंगे ऐसे जो नहीं आते होंगे मैक्सिमम, क्योंकि सबने पढ़ाई अच्छे से की हुई है, लास्ट में लिख दीजिएगा। लिखना जरूर है, पहला वादा आप मुझे कर रहे हो। दूसरा वादा, पेपर देने के बाद पेपर आपको फाइव ओ क्लॉक छूटेगा, पेपर छूटते बराबर ये रहा आपका पेपर, ठीक है ना। पेपर को क्या करेंगे आप, इस तरह से आप फाड़ देंगे, पेपर फाड़ देंगे। मैं आपको पेपर बाद में दे दूंगा, पेपर फाड़ के घर जाएंगे। सर ये क्यों बोल रहे हो, मैं बताता हूँ क्या होने वाला है। दो चीजें होंगी, एक तो आप वहीं सेंटर में ना बच्चों से बातें करोगे और बता तेरा पेपर कैसा गया, वो बोलेगा अरे वाह ये तो क्वेश्चन पेपर अच्छा था, इसका क्वेश्चन आंसर ये था, और गलती से अगर आपका वो आंसर रॉन्ग रहा आपका पेपर तो गया ही गया, अब आपकी दुनिया भी गई उस अटेम्प्ट की पूरी। I can bet you. Sir कैसे? आपका रॉन्ग था, अब आप हाई दैया करते बैठ जाओगे, हाई दैया मेरा तो पेपर रॉन्ग ही गया, ये तो क्वेश्चन। फिर घर आके आप क्या करोगे, पुराने बुक्स उठाओगे वो सब्जेक्ट की, आंसर चेक करोगे और फिर लिख के देखोगे इसमें मैं पाँच में से तीन मिल जाएंगे, इसमें दो मिल जाएंगे। ऐसा करते करते वो दिन बर्बाद हो जाएगा and you will be panicking, अरे सर मेरा तो ये गड़बड़ हो गया, and what about next paper, वो तो गया सर, उसका तो बंटाधार हो गया। खबरदार आपने पेपर डिस्कस किया तो, रादर मैं तो सिंपल से बोल रहा हूँ, ये है पेपर, पेपर को आप क्या करेंगे, फाड़ेंगे। सर मेरा पेपर तो गया ना सर, मैं दूंगा आपको पेपर, मेरे पास स्कैन कॉपी रहेगी ऑब्वियसली, मैं बच्चों से ले लूंगा, मैं आपको दे दूंगा, I will give you. वादा करेंगे पेपर डिस्कस नहीं करेंगे, सेकेंड पॉइंट वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है ना। तीसरी बात जो बहुत इंपॉर्टेंट है, अभी इस मोमेंट पर बस स्कैनर वानर पढ़िए, ज़्यादा बातें ना करें। आपने जो इतने महीने पढ़ाई की उसका शॉर्ट नोट बनाया होगा, वो कुछ होगा, वही सब देखिएगा। Do not go for new videos, new marathon, new case studies, ये वो ऐसा, अरे कुछ मत करो यार, जो किया उस पर ट्रस्ट रखो, have a faith on yourself कि जो तुमने मेहनत की है दो चार छः महीने वो खराब नहीं थी, उतना फेथ रखिए अपने ऊपर, ठीक है ना। फिर चौथी पॉइंट, ऑब्वियसली जब सेंटर पे जाओगे पहले पेज पे पूरा मैडम या सर वहाँ पे जो रहेंगे आपके रहेंगे इन्विजिलेटर्स या जो भी आपके एग्जामिनर्स वहाँ पे रहेंगे, वो आपको बताएंगे, सुनना अच्छे से कौन से पेपर यूज़ करना है नहीं करना है, कौन से पेन यूज़ करना है नहीं करना है, कैलकुलेटर कैसे रहना चाहिए, दो तीन पेन दो तीन पेंसिल्स, ये सब सब बेसिक चीज़ें, लेकिन कैरी करो। पहला पेपर में गड़बड़ करोगे ना, पूरा इंपैक्ट पड़ता है बाकी पेपरों पे। एंड ऑब्वियसली लास्ट चीज़, खाने पे ध्यान दे भैया, है ना, प्रॉपर हेल्दी फूड खाए। इस समय रात को दो बजे पढ़ाई कर रहे हैं मान लो, तो जोमेटो से ऑर्डर कर दिया पिज्ज़ा या बर्गर आया जा रहा है। अब पिज़्ज़ा बर्गर ये सब ऐसे जंक फूड होता है जो गलत है कि नहीं अभी मैं उस पर डिबेट नहीं कर रहा हूँ, अब बाद में खाइए। अभी क्या होती है, आपकी बॉडी की एनर्जी वो जंक फूड को पचाने में यूज़ करती है और आपकी बॉडी की एनर्जी खत्म हो जाती है। Trust me, have a healthy food and proper sleep. I am not saying कि बारह घंटे दस घंटे सो, आठ घंटे में बस सो, ठीक है, बट एकदम दो तीन घंटे में बस सो यार। क्या है ना, लॉन्ग टर्म सर्वाइव करना है, आठ दिन के पेपर होने वाले, सर्वाइव करना है। एकदम से बोलते हैं it's not a sprint, सौ मीटर की स्प्रिंट नहीं कि दौड़ से दौड़ गए, it's a marathon, long term है। पहले जब जल्दी से दौड़ोगे ना तो थक जाओगे, वैसे वाली बात है, कम सोओगे बाद में ज़्यादा नींद आएगी, और जब नींद आएगी तब मालूम पड़ेगा कि आपका पेपर खराब होने लग जाएगा आखिरी में। मेंटेन फॉर एट डेज, तो क्या करना है आपको, प्रॉपर स्लीप लेनी, सिक्स या आवर्स की स्लीप तो जरूर जरूर लीजिएगा, राइट गाइस। चलो ये तो होगी बेसिक बातें। एग्जाम सेंटर में क्या करोगे क्विकली बताता हूँ। कल जाने के बाद जब दो बजे पहुंचोगे, इरादा दो बजे पहुंचना ही नहीं आपको, आपको कब पहुंचना है, आपको पहुंचना है before time, half an hour पहले फर्स्ट डे तो पहुंच जाइए। सेंटर मालूम नहीं होता किसी को कहाँ होता है, सेंटर के पहले पहुंच जाइए, अपना क्लासरूम देख लीजिए, टेबल चेयर वगैरह समझ लीजिए अच्छे से कहाँ पे क्या चीज़ है, सो that panic ना हो। नेक्स्ट डे फिर आपका टेंशन नहीं, आप आराम से पहुंच सकते हो, फिफ्टीन ट्वेंटी मिनट्स पहले भी पहुंच गए, लेकिन first day at least forty five minutes पहले या हाफ एन आवर पहले पहुंच जाइए। दूसरी चीज़ जो मैंने पहले बताई आपको, पूरा पेपर सॉल्व करेंगे, ये तो आपने मुझे वादा कर ही दिया है, राइट गाइस। तीसरी चीज़ ऑब्वियसली जब आप लिखोगे, जैसे एग्जांपल आप जी I L लिख रहे हो तो उसके कुछ कीवर्ड्स होते हैं, कंपनी लॉ के केस स्टडी में केस लॉज होते हैं, कीवर्ड्स होते हैं। एसबीसी का अलग तरीका है, टैक्स पेपर तो आपको पता ही एमसीक्यू है, जब आप एस एल सी एम देंगे ग्रुप टू में, तो एस एल सी एम में शेयर मार्केट के वर्ड्स होते हैं, bull bear, up trend, down trend, है ना, वो सब चीज़ें वहाँ पे, मतलब एग्जाम्पल ले रहा हूँ, तो वहाँ के वर्ड्स यूज़ करेंगे। ई बी सी एल में अपने अलग वर्ड्स होते हैं, हर सब्जी की अपनी खूबी है, वहाँ के वो कीवर्ड्स को यूज़ करिएगा। लेमन लैंग्वेज में मत पेपर लिखो, ठीक है ना। और फिर चौथी बात सबसे इंपॉर्टेंट है, मैंने बता दिया था, सेंटर पाँच बजे पेपर छूटते बराबर सबसे पहले वहाँ से नौ दो ग्यारह गाड़ी निकाली, फुर्र, लोग बोलेंगे वहाँ पे अरे भाग गया, हाँ बोलने दो, जो बोलना है बोल भैया, वहाँ नहीं रुकेंगे, ये बात आपने मुझे वादा करी हुई है। एंड ऑब्वियसली मैंने पहले बोल दिया है पेपर दो बजे का है। हाँ सर बढ़िया है फिर तो, बढ़िया साढ़े बारह बजे सूत के खाना खाएंगे, चार रोटी सब्जी है ना, दाल चावल, खबरदार कभी खाना देखा नहीं है क्या, वापस आके लाइट खाना, जाते समय लाइट खाना, दो से पाँच वैसे ही दोपहर का टाइम होता है, नॉर्मल स्लीपिंग टाइम होता है, आपको समझदार हो आप लोग, एक बार एक, एकदम से पेट भर के ना खाए। और एक चीज़ और जो मैंने बोली नहीं, लिखी नहीं यहाँ पे, बट सबसे इंपॉर्टेंट, अपने माँ बाप का आशीर्वाद लेके जरूर जाना, है ना। अगर आप ऑब्वियसली घर में रहते होंगे अपने, जहाँ पे सेंटर भी आपका, तो फिर तो साथ में होंगे पेरेंट्स। अगर आप किसी और सिटी में रहते हो जहाँ पे सेंटर है, हॉस्टल हॉस्टल में रहते हो, तो टेक ब्लेसिंग्स, है ना। दही शक्कर हमारे इंडियन कल्चर में मान्यता होती है, दही शक्कर खा के जाना, कुछ मीठा करके खा के जाओगे तो अच्छा ही होगा, ठीक है ना। कुछ छोटी छोटी बातें होती है, आप इसको अंधविश्वास बोलो, है ना, या फिर टोटके बोलो, जो बोलना है बोलो, लेकिन अच्छा लगता है। तो अगर आप दो तीन चीज़ें करके जाओगे, मुझे लगता है आपको फायदा जरूर होगा। Right guys, so with this I hope आपको फायदा होगा जरूर से। All the best for all of your exams which is starting from tomorrow. आपके पेपर अच्छे जाए, बहुत बड़ी तरीके से पेपर सॉल्व करो, ये मैं उम्मीद करता हूँ। एंड येस, चक दे फट्टे वाली बात हो गई बिल्कुल, है ना। बिल्कुल आपको अपना लक्ष्य, अपना एम ध्यान रखना है, वो है आपका दिसंबर दो हज़ार बाईस एग्जाम खत्म करना इस बार, सो that अगले बार जून दो हज़ार तेईस की एग्जाम ना देनी पड़े उसी लेवल की, है ना। अगर आप एग्जीक्यूटिव में हो तो प्रोफेशनल में जाओगे, प्रोफेशनल में हो तो ट्रेनिंग करने जाओगे, एग्जाम एग्जाम खत्म करो यार, है ना, ये आपको लगता है। फॉर मोर अपडेट्स ऐसे और वीडियोस मैं अपलोड करता रहूँगा, उसके लिए आपको हमारा चैनल ज्वाइन करना है, ये चैनल भी सब्सक्राइब करेंगे and follow us on Instagram and Telegram also. Telegram पे हम आपको मिल जाएंगे INSPIRE ACADEMY के नाम से चैनल पे, and also follow me for multiple things. मेरा खुद का आईडी है CS Tushar Pahade Instagram पे। And yes, once again one final time, best of luck to all of you for exams. Right guys, see you soon. मिलते एग्जाम्स के बाद, अलग समय पे आपको मैं अलग अलग वीडियोस देते और रहूंगा। Right guys, bye bye, take care guys and see you soon, bye bye.